सब्सक्राइब कीजिए Passi Champ चैनल को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
तो गाइज़ आज की जो वीडियो है एक रिक्वेस्टेड वीडियो है मेडिकल gloves के ऊपर और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि मेडिकल gloves कितनी तरह के होते हैं, किस gloves को किस कंडीशन में यूज़ करना है और क्या इन gloves को दोबारा से रीयूज़ किया जा सकता है और अगर किया जा सकता है तो उसका एक प्रॉपर प्रोसीजर क्या है। तो ये सब चीज़ आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो welcome back guys, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सनी कुमार और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज आज का जो वीडियो है एक डेडिकेटेड वीडियो है मेडिकल gloves के बारे में और इस वीडियो में हम फुल्ली डिटेल में डिस्कस करेंगे मेडिकल gloves के बारे में। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, लेट्स डाइव इनटू इट. तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि मेडिकल gloves कितनी तरह के होते हैं। तो गाइस ये मेनली तीन तरह के होते हैं। पहले नंबर पर है nitrile gloves, दूसरे नंबर पर है latex gloves और जो तीसरे नंबर पर है ये है vinyl gloves. ओके, तो इनका साइज़ भी अलग-अलग होता है। अब मैं आपको बताता हूं कि इनमें फ़र्क क्या होता है। तो गाइस जो latex gloves हैं ये नेचुरल रबड़ से बने होते हैं, मतलब कि ये प्राकृतिक रबड़ से बने होते हैं। लेकिन जो nitrile gloves और जो vinyl gloves हैं ये फुली मैन मेड हैं, मतलब कि ये पूरी तरह से सिंथेटिक हैं, इन्हें बनाया जाता है। अब बात करते हैं इनके प्राइस रेट की। तो गाइस सबसे महंगे हैं nitrile gloves, दूसरे नंबर पर है latex gloves और सबसे चीप प्राइस में आपको vinyl gloves मिलते हैं। ओके, तो अब बात करते हैं इनके uses की कि किस gloves को किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। गाइस अगर आप कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर कर रहे हैं तो आपको surgical gloves की ज़रूरत पड़ती है जो कि पूरी तरह से स्टेरलाइज हों। तो ऐसे gloves जो हैं वो nitrile gloves होते हैं या फिर latex gloves होते हैं जो कि पूरी तरह से स्टेरलाइज होते हैं। और जो vinyl gloves हैं गाइज ये स्टेरलाइज नहीं होते और आपको, आ, और आप इनको सर्जिकल प्रोसीजर में यूज़ नहीं कर सकते। तो गाइज स्टेरलाइज gloves वो gloves होते हैं जिन्हें ऑटोक्लेव किया जाता है और ऑटोक्लेव प्रोसेस के दौरान इनको स्टेरलाइज किया जाता है। तो इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे gloves को रीयूज़ भी कर सकते हैं, तो वीडियो में ही बताऊंगा, तो वीडियो के साथ आप बने रहना। तो गाइज़ अब बात करते हैं किस gloves को किस काम के लिए यूज़ किया जाता है। तो गाइज़ अगर आप किसी भी तरह का कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर कर रहे हैं जहां पर आपको स्टेरलाइज टेक्निक का फॉलो करना है तो आप nitrile gloves या फिर latex gloves को यूज़ कर सकते हैं। nitrile gloves जो हैं गाइज़ वो थोड़े एक्सपेंसिव हैं, थोड़े महंगे पड़ते हैं और इसीलिए latex gloves को यूज़ किया जाता है। लेकिन अगर जो सर्जिकल प्रोसीजर है वो काफ़ी लंबा है, काफ़ी घंटों का होता है, तो ऐसी कंडीशन में आप nitrile gloves को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि गाइस जो nitrile gloves हैं ये पंचर रेजिस्टेंस होते हैं, मतलब कि जो नेचुरल रबड़ के बने होते हैं latex gloves, ये उनसे तीन गुना ज़्यादा पंचर रेजिस्टेंस होते हैं, मतलब कि ये आसानी से फटते नहीं हैं। दूसरे नंबर पर ये जो पहनने पर हैं ये काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं। और तीसरी जो सबसे बड़ी और ख़ास बात होती है कि कई लोगों को लेटेक्स से एलर्जी होती है, तो ऐसे में आप nitrile gloves को यूज़ कर सकते हैं। साथ ही गाइस कई लोगों को पाउडर से एलर्जी होती है या फिर ऐसी कंडीशन भी होती है जहां पर पेशेंट को कॉर्न स्टार्च से एलर्जी होती है, तो ऐसे में आप nitrile gloves को या फिर vinyl gloves को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई सर्जिकल प्रोसीजर कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको nitrile gloves का यूज़ करना पड़ेगा। ओके, और गाइज अब vinyl gloves की बात करें तो इसे ऐसी कंडीशन में यूज़ किया जाता है जहां पर आपको खुद की सेफ्टी रखनी हो या फिर आपको कुछ ऐसा काम करना हो जहां पर स्टेरलाइज टेक्निक का फॉलो ना करना हो, आपको स्टेरलाइजेशन की बिल्कुल भी ज़रूरत ना हो। और गाइस जो vinyl gloves हैं इनको ख़ास तौर पर फूड इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। और आपने भी देखा होगा कि जो प्लास्टिक की ये gloves होते हैं, जो vinyl gloves हैं, इनको फूड सर्व के टाइम भी इन gloves को यूज़ किया जाता है, या, या फिर जो hospital में वार्ड बॉय है या फिर जो भी स्वीपर है वो vinyl gloves को यूज़ करता है। अगर आप कोई सर्जिकल प्रोसीजर कर रहे हैं तो आपको latex gloves जो कि स्टेरलाइज हो आपने उसका यूज़ करना है, या फिर आप nitrile gloves का यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर gloves जो हैं मेडिकल फील्ड में वो दो तरह के मेनली यूज़ किए जाते हैं hospital में। पहले नंबर पर है surgical gloves और जो दूसरे नंबर पर है वो है examination gloves. Surgical gloves हैं वो स्टेरलाइज होते हैं।
बता दिया कि स्टेरलाइज gloves होते क्या हैं। तो किसी भी सर्जिकल प्रोसीजर के दौरान आपने surgical gloves को यूज़ करना है, लेकिन अगर आप किसी भी तरह कोई भी एग्जामिनेशन कर रहे हैं तो आप examination gloves को यूज़ कर सकते हैं। Examination gloves का मतलब है गाइज, अगर आपने पेशेंट को टच करना है या फिर आपने पेशेंट को कोई केयर देनी हो या फिर फिजिकल एग्जामिनेशन करना हो तो आप examination gloves का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने कोई सर्जिकल प्रोसीजर करना हो, जैसे कोई ऑपरेट करना हो या पेशेंट को स्टिच लगाने हो या राइस ट्यूब डालना हो या फिर अपने पेशेंट को कैनुला लगाना हो, तो ऐसी कंडीशन में आपने surgical gloves को पहनना है।
तो गाइस जो रीयूज़ का प्रोसीजर है वो है कि जो surgical gloves हैं आपने उसको वॉश करना है। वॉश करने के बाद आपने उसको उल्टा करके सुखाना है। सुखाने के बाद आपने ऑटोक्लेव में उसको ऑटोक्लेव करना है, जहां पर प्रेशर 15 बी एस का होता है, मतलब पाउंड्स पर स्क्वायर इंच। और जो आपने टेम्परेचर रखना है वो 121 डिग्री सेल्सियस, जो कि आइडियल होता है। हर ऑटोक्लेव की सेटिंग होती है 121 डिग्री सेल्सियस की, तो आपने ये सेटिंग पर ऑटोक्लेव करना है और आपने 15 आईबीएस पर 121 डिग्री सेल्सियस पर 15 मिनट के लिए gloves को ऑटोक्लेव करना है और वो जो gloves हैं वो पूरी तरह से स्टेरलाइज हो जाएंगे और ऐसे आप उनको दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। तीसरा, आपने हमेशा surgical gloves हैं या फिर जो भी स्टेरलाइज gloves हैं उनको आपने हैंड वॉश कर कर ही पहनना है और आप जब उसको उतार देंगे तब आपने दोबारा से हैंड वॉश करना है। और गाइस जो सबसे ज़रूरी बात है कि जब भी आप कोई भी surgical gloves को पहने या फिर आप examination gloves को पहने तो उसमें जो पाउडर होता है वो स्किन को इरिटेट करता है, तो आपने कभी भी अपने जो फेस है उसको कभी भी surgical gloves को पहनकर आपने कभी भी टच नहीं करना है, ऐसे में आपको स्किन एलर्जी हो सकती है। और गाइज़ अगर कोई सर्जिकल जो प्रोसीजर है वो काफ़ी लंबा है या फिर ऐसी कंडीशन है जहां पर शार्प इंस्ट्रूमेंट का यूज़ हो रहा है, ऐसे में आप nitrile gloves का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये लेटेक्स से तीन गुना ज़्यादा पंचर रेजिस्टेंस होते हैं और जल्दी से फटते नहीं हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप nitrile gloves को बेशक यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope मैंने जो आपको जानकारी दी है वो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। तो गाइज़ ऐसी ही यूज़फुल वीडियोज़ और टॉपिक्स के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइज़ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे फिट।